बच्चों, इस वीडियो में हम लाए हैं Many और Much का प्रयोग। इसमें हम Many और Much का प्रयोग के बारे में सीखेंगे। ये फिल इन द ब्लैंक्स की एक्सरसाइज होती है। इसमें Much और Many ऑप्शन आता है, तो आपको एक भरना होता है, Many या Much. तो इसके प्रयोग में अंतर है। इन दोनों का मतलब होता है ज़्यादा या फिर अधिक, परंतु इन दोनों के प्रयोग में कुछ अंतर है जो समझ लेते हैं। बच्चों, Many और Much दोनों का ही मतलब होता है ज़्यादा या फिर अधिक, लेकिन इसके यूज में अंतर है, इसके प्रयोग में कुछ अंतर है। अंतर क्या है कि जो Many है इसको हम लगाएंगे प्लूरल काउंटेबल नाउन के पहले, इसको हम प्लूरल काउंटेबल नाउन के पहले लगाएंगे। और Much है जो, Much को हम लगाएंगे अनकाउंटेबल नाउन के पहले। बस कुछ रूल नहीं है, इतना सा ही है। अनकाउंटेबल नाउन मतलब जिन्हें गिना ना जा सके, और काउंटेबल नाउन जिनको गिना जा सके, जिनको गिना जा सके। बस इतना सा ही रूल है, इसको समझ लें। जिस तरह हम A little और A few का यूज करते हैं, उसी तरह हम Much और Many का यूज करते हैं। बस ये Much अनकाउंटेबल में आएगा, Many प्लूरल काउंटेबल नाउन में आएगा। ये Much है और ये Many है। तो चलिए देखते हैं, इसके प्रयोग को समझते हैं। पहला सेंटेंस है ही हैज़ डैश फ्रेंड्स। तो बच्चों ये फ्रेंड्स प्लूरल काउंटेबल नाउन है, इसलिए यहाँ पर आएगा Many. और नेक्स्ट दिया है there are boys in the class. ये जो बॉयज़ है ये प्लूरल काउंटेबल नाउन है, इसलिए यहाँ पर भी आएगा Many. और नेक्स्ट है I have books. ये बुक्स यहाँ पर प्लूरल काउंटेबल नाउन है, इसलिए यहाँ पर भी आएगा Many. नेक्स्ट दिया है there is water. तो वाटर अनकाउंटेबल नाउन है, इसलिए यहाँ पर आएगा Much. तो there is much water in the jug. और बच्चों नेक्स्ट है ही स्पीक्स डिफरेंट लैंग्वेजेस। तो ये लैंग्वेजेस प्लूरल काउंटेबल नाउन है, इसलिए यहाँ पर आएगा Many. तो आंसर होगा he speaks many different languages. Next देखते हैं, नेक्स्ट है how dash girls are present today, तो ये गर्ल्स प्लूरल काउंटेबल नाउन है, इसलिए यहाँ पर आएगा मैनी। नेक्स्ट है how dash sugar did you buy, तो शुगर अनकाउंटेबल नाउन है, इसलिए यहाँ पर आएगा मच। आंसर होगा how much sugar did you buy. Next दिया है ही हैज़ डैश गोल्ड, तो गोल्ड बेटा अनकाउंटेबल नाउन होता है, इसलिए यहाँ पर आएगा मच। नेक्स्ट है I gave her dash pens yesterday, यहाँ पेन्स प्लूरल काउंटेबल नाउन है, इसलिए यहाँ पर आएगा मैनी। नेक्स्ट है there is salt in the vegetable, तो सॉल्ट जो है वो अनकाउंटेबल नाउन होता है, इसलिए यहाँ पर आएगा मच। आंसर होगा there is much salt in the vegetable. तो बच्चों इनको लर्न कर लें, ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, मच और मैनी का यूज है। तो मच और मैनी का यूज पेपर में ज़रूर पूछा जाता है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जो कि एग्ज़ाम 2024 में आने वाला है। ये, ये भी यूज ट्वेल्थ, टेंथ, एट्थ और फिफ्थ के बच्चों के लिए है। क्योंकि अभी 8 तारीख को, 8 फरवरी को ट्वेल्थ के बच्चों का एग्ज़ाम है, इसलिए ये तैयार कर लें और बाकी बच्चे अपने अपने एग्ज़ाम से पहले तैयार करके रखें। Thank you for watching, best of luck.